मकर संक्रांति का पर्व है और साथ में ही सर्दियां भी हैं, तो दोनों में ही जो तिल और गुड़ होता है उसका काफ़ी इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। क्योंकि जो तिल और गुड़ होता है धार्मिक कारणों से तो हम संक्रांति के दिन बनाते ही हैं, और जो तिल और गुड़ होता है इसको सर्दियों में भी आप ऐसे ही खाएं तो ये बहुत पौष्टिक होता है, बहुत ही लाभदायक होता है। तो इसको बिना किसी रीज़न से भी हम बना सकते हैं। और देखिए कितनी क्रिस्पी कुरकुरी करारी जो हमारे जो तिल पापड़ी बनी हुई है, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही बढ़िया है। देखिए इसकी आवाज़ भी आप सुनिए, एकदम क्रिस्पी है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम लोग बनाना शुरू करते हैं। jai jinendra, shakahar sadabahar किचन में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले हम लेते हैं एक कटोरी सफ़ेद तिल। और जो तिल होती है वो कई प्रकार की आती है, जैसे कि नायलॉन तिल होती है और काली तिल भी होती है। तो यहाँ पर हमने रेगुलर जो सफ़ेद तिल होती है वही ली है, और आप चाहे तो नायलॉन वाली तिल भी ले सकते हैं, पर काली वाली जो तिल होती है उसका औषधि के रूप में ज़्यादा प्रयोग होता है। तो जो ये तिल है इसको हम हल्का हल्का भून लेंगे। बहुत ज़्यादा भुनने से जो तिल होती है वो कड़वी हो जाती है, तो हमें बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, बस चटकने तक, हल्का होने तक इसको भुनना है। अब इसके बाद में जो हम क्या करते हैं कि एक बटर पेपर लेते हैं और उसको हम ग्रीस कर लेते हैं, ताकि जो हम चिक्की बनाएंगे तो ये पहले की तैयारी है, ये हम पहले से करके रखेंगे तो हमारे को आसानी होगी, फटाफट हम इसको बना पाएंगे। तो अब पैन में हम ले लेते हैं 1 से 1.25 चम्मच के लगभग घी। तो घी की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको हम थोड़ा सा शाइन बढ़ाने के लिए डालते हैं। अब जो गुड़ है इसको हम लेंगे, तो गुड़ को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है और इसके बाद में अब हम इसको घी में डाल देंगे और मेल्ट करेंगे इसको हम बहुत ही मीडियम फ्लेम पे। एकदम तेज़ फ्लेम पे करेंगे तो जो गुड़ है वो कड़वापन आना शुरू हो जाएगा उसमें, इसलिए इसको धीमी फ्लेम पे धीमे धीमे हम इसको मेल्ट करेंगे। तो जो हमारा गुड़ है काफ़ी अच्छे से पक जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा गुड़ है ये मेल्ट हो चुका है। इसको हम लगातार चलाते भी जाएंगे, नहीं तो ये चिपक भी सकता है। तो देखिए मीडियम फ्लेम पे जो हमारा गुड़ है ये पक रहा है और बीच बीच में हम इसको थोड़ा सा चलाते भी जा रहे हैं। अब यहाँ पर जो गुड़ है देखिए इसमें बबल्स आना शुरू हो चुके हैं। तो थोड़ा सा एक बार हम ना इसकी जो चाशनी है उसको चेक कर लेते हैं, क्योंकि पानी में डाल डाल के 2-3 बार चेक करना पड़ता है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा गुड़ को पानी में डाल के चेक करते हैं और फिर अब देखते हैं, थोड़ा सा 1 सेकंड रुकेंगे और फिर अब देखेंगे इसको हाथों से। तो ये अभी हमारी जो चाशनी है अभी काफ़ी नरम है, इसका कलर भी बहुत ज़्यादा नहीं चेंज हुआ है। तो देखिए ये अभी नरम है, एकदम गुड़ हाथ से आसानी से दब रहा है। तो यहाँ पर अभी जो गुड़ है इसको हम थोड़ा सा और पकाएंगे। तो चलाते हुए इसको हम लगातार पकाएंगे और फिर से 2 मिनट बाद हम फिर से चेक करते हैं। तो देखते हैं कि अब हमारी चाशनी का क्या हाल है। तो जो चाशनी है यहाँ पर अभी कड़क तो हो चुकी है, पर एकदम ऐसा लग रहा है कि प्रॉपर नहीं, एकदम कट चट वाली आवाज़ नहीं आ रही है टूटने में। तो इसको अभी हम थोड़ा सा और पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर अभी भी थोड़ा सा खिंच रहा है ना, तो ये अभी पकी नहीं है, मतलब इसको अभी हमें थोड़ा सा और पकाना है। अभी हमने इसको थोड़ा सा और पकाया। अब एक बार फिर से हम चेक कर लेते हैं।
तो चाशनी को बनाने में बहुत जल्दी नहीं करना है, इसको मतलब आराम से चेक करके ही बनाना है हमें। तो देखिए अब की बार हम देखते हैं तो ये जो हमारी चाशनी है लगता है पूरी हो चुकी है, क्योंकि इसको देखिए बहुत ही आसानी से एकदम क्रिस्टल कट हमारे जो टूट रहे हैं बहुत आसानी से एकदम टूट रही है और चटकी आवाज़ भी आ रही है। तो ये हमारी चाशनी है तैयार हो चुकी है। तो अब इसमें हम डालेंगे तिल। यहाँ हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और जो तिल हैं जो हमने रोस्ट करके रखे हुए थे वो थोड़ा थोड़ा करके हम मिला लेंगे। और फिर इस प्रकार से जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो बस हमें फटाफट काम करना है, क्योंकि इसके बाद का काम हमारा थोड़ा फटाफट होता है, स्पीड में करना पड़ता है, नहीं तो जो तिल और गुड़ है ये बहुत जल्दी जम जाता है। तो यहाँ पर जो हमने अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे इसको, और जो बटर पेपर हमने ग्रीस करके रखा हुआ है उसके ऊपर इसको अब हम पलट लेंगे। और पलटने के बाद में बस इसको हमको बेलना है फटाफट, और ये बहुत ही अच्छी चिक्की तैयार हो जाती है। यहाँ पर थोड़ा सा हमने इलायची पाउडर भी डाला है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है चिक्की का। तो ये हमने इसको डाल दिया है बटर पेपर पे, और थोड़े से चाकू की हेल्प से हम इसको थोड़ा सा जो चम्मच में लगा हुआ हिस्सा है उसको निकाल लेंगे और हाथों से हल्का सा थोड़ा सा टैप करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो आप इसको चम्मच से कर सकते हैं, मेरी तो थोड़ी सी हैबिट है तो मैंने इसको हाथों से ही कर लिया है, आप चाहें तो इसको चम्मच से कर सकते हैं। अब इसके देख हमने जो पॉलीथीन है उसको हल्का सा ग्रीस कर लिया था, जिससे जो हमारे बेलन पे भी जो तिल है वो चिपकेगा नहीं। और इसको हमको बेल लेना है, तो जितनी मोटाई आप चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग इसको बेल सकते हैं। थोड़े से आप इसमें पिस्ता, बादाम, काजू जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें डाल सकते हैं। थोड़े से मैंने नारियल के चिप्स हैं वो भी इसमें डाले हैं, तो वो उससे काफ़ी सुंदर देखने में भी आता है और स्वाद भी काफ़ी अच्छा आ जाता है उससे। और इस प्रकार से हम इसको बेल लेंगे तो ये बहुत जल्दी इसको हम बेलते हुए पतला एकदम जैसा साइज़ आप रखना चाहें वैसा बेल सकते हैं। तो और उसके बाद में इसको तुरंत ही हम कट भी लगा लेंगे, क्योंकि ये जो जमने के बाद में यदि कट लगाएंगे तो जो हमारी चिक्की है वो अच्छे पीसेस में कट नहीं होगी, तो इसलिए हमको इसको पहले ही कट लगा लेते हैं। और कट लगाने के बाद में इसको हम छोड़ देंगे 15 से 20 मिनट के लिए। और 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और यह जो हमारी चिक्की अच्छी खासी जम चुकी है। तो अब इसको हम कर लेते हैं बटर पेपर से अलग। और उसके बाद में जो इसके हम जो देखिए कितने शानदार हमारे जो पीसेस हैं एकदम अलग अलग आसानी से हो रहे हैं और बहुत ही क्रिस्पी हैं, एकदम करकरारी हमारी जो आवाज़ आ रही है ये जो चिक्की की, बहुत ही टेस्टी भी है। तो फ्रेंड्स ये जो tilgudchikki है इसको अभी तो आप बनाइए संक्रांति पर्व के लिए, और फिर आप इसको चाहें तो लगातार जब तक सर्दियां हैं बनाकर खा सकते हैं। आप इसको चाहे तो थोड़ा थोड़ा करके भी बना सकते हैं और चाहे तो आप इसको लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो tilgudchikki है ये कैसी बनी इसका फीडबैक भी मुझे ज़रूर दीजिए, और मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करिए, और मेरी अन्य रेसिपीज़ के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहिए। तो फ्रेंड्स चलिए फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, jai jinendra. sankranti पर्व की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।